निता माने आयेन नमस्कार मैं मकरंद अभ्यांकर प्रमुक संचालक S.S.C. बोर्ड पुणे बोर्ड में पहले आने वाले चात्र के घर जाकर परिणाम बताने के बोर्ड के नियम अनुसार निता माने यह चात्रा महाराष्ट में सर्वपर्थम आई है उसे महाराष्ट और पुणे जिल्ले के सभी पारिदोशिक प्राप्त हुए है ऐसा मैं गोशित करता हूँ और नित मेरी मा यह नीता माने है क्या ठीक है आपका अर्धिक अभिननन और आपके धनादेश रख दिये है धन्यवाद थेंक यू सर हमें गर्व है आगे बड़ो हमें मतलब हम सबको हमारी वाड की निता शिवराम माने बराबर है ना निता शिवराम माने ससी बोर्ड की परिक्षा में डायरेक्ट बोर्ड में पहली आई शिवराम माने की पत्नी शिवराम हमारा दोस्त ही था स्कूल में हम एक साथ जाते थे हम एक ही वाइठक में यानि बड़े होने के बार उनकी बैठक अलग थी अरे सामाजिक कार्या की बैठक हम सामाजिक कार्या की बैठक में एक साथ बैठते थे तो आईसी ये शिवराम माने की पत्नी हमारी भावी भावी हो अगला काले करम दहन का है धिरे बोलिये ठीक है ठीक है गाड़ी निकलो इसकी बाद दिल पर मतले न ठीक है आते हैं अच्छा मगर थे ये मन ही ना क्यों समझे वो अंतरंगी थे अर्यन समाचार की और से हम असाधरन सफलता प्राप्त किये हुए लोगों की मुलाकत लेते रहते हैं आज हमारे साथ है नीता माने यह मेरिट में पहली आई है नीता मैडम सबसे पहले आपका अभिनन्दन वो भी छोटी है अभी किसी का कुछ मार्ग दर्शन नहीं मिला मुझे और क्लास को तो मैं कभी गई ही नहीं बाहर से परिक्षा दे इसलिए श्रेय या ऐसा किसी को नहीं है श्रेय ये कहोगे तो खुद मेरा ही है ऐसे कैसे मतलब आपको किसी ने तो मदद की होगी ना मेरे हिसाब से परिक्षा टीमवर्प तो नहीं है वो एक इंडिविज्वल एक्टिविटी है हाँ बराबर है लेकिन इसमें आपके बहुत परिश्रम होंगे ना हाँ मतलब देखिए मैं और मेरी बेटी एक साथ ही दस्वी में बैठे उसी की किताबे इस्तेमाल करके हम दोनों ने एक साथ पढ़ाई की लेकिन फिर उसका तरीका अलग मेरा तरीका अलग बाद में मैंने खुद अपनी पढ़ाई शुरू की और जैसे जैसे मैं पढ़ाई करती गई वैसे मुझे दीरे दीरे अपने सवालों के जवाब मिलते गए मैं खुद को जानने लगी और रिजल्ट आपके सामने है वावा, सुन्दर, बहुत सुन्दर वर्णन किया आपने ठीके मुझे एक बात बताईए, आगे क्या प्लान है आपके? अब आगे नोकरी संभाल के कॉलेज करूंगी अरे वावा, सुन्दर, एक एक बात रहेगे, आपकी बेटी? मेधा हाँ, मेधा, मेधा, वो भी इस परिक्षा में मेरिट में 24 आईए है न? हो, हो उसका भी हवे अभिदन्दन करना है, कहां है वो, जरा बूलाईए न? मेधा, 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 आईटम, रेन दू, रेन दू एडमिशन का देख लो, हमारे लिए कुछ तो रोखो, सिनियर हैं न हम लेकिन हमारी तरफ भी देखो जरा कितने साल आपको ही देखना होगा, तीन-चार साल होए हम तो भूके ही है, जाओ, सिखने पर ध्यान दो पाओ, क्या बिल्दिंग है? गार्डन भी कितना सुन्दर है, कैंकीम भी कितना सुन्दर है सच में? हाँ, हाँ ठीक है न, हम थोड़ी है यहां रुकने वाले, पहले ओफिस में चलते एडमिशन लेनी है न? हाँ, हाँ चलो ए लड़कियो, क्या चाहिए तुम्हें? सर, भी वोट अडमिशन अडमिशन? मुझे में अडमिशन ही लेनी है तो फिर वहाँ लाइन में जाकर रुको ठीक है सर ए रहने दो, रहने दो मिल जाएगा आपको भी अडमिशन चिंता मत करो अरे यार, हम तो यही यह तीन साल हुए एडमिशन का क्या देखते हों, मरे? हमें एडमिशन चाहिए अरे लाइन में अनुशासन है की नहीं? तोड़ा संभाल की इसीपन अंदर है यह नीता मैडम है मेरिट में फर्स्ट आई है इन्हें आपने यह अडमिशन दे दीजिए यह सर आई है मैडम पुरा नाम बताई है नीता, शिवराम, मानी कम्पनी ने उसे देल से आने की पर्मिशन दी है मेरिट में आई है कम्पनी का नाम हो रहा है आप क्यों हर रोज देल से आ रहे हो? मैम, वो हर रोज कॉलेज जाती है वो भी पैदल और वहां से सीधा यहां काम पर आना पड़ता है फिर आप उसे हर रोज लेने जाते है क्या? स्पेशल सर्विस उसका क्या है? मेने भी कॉलेज जोइन क्या है ना मतलब मेरी भी पड़ाई बाकी थी ना मेडम वैसे तो आपकी शादी भी नहीं हुई अभी तक आपका क्या है ना किसमें क्या और उम्र भी हो चुकी है कहीं फिसल ना मत कैसा है न मैम मेरी वजह से अगर उनकी पड़ाई हो जाती है तो उतनी उनकी मदद स्वार्थ खेसाद परमार्थ भी है ना शेखर वो औरत मतलब घर में ना बैठने वाली बड़ी मचली है उसका एम्बिशन और हर एक चीज को हासिल करने का उसका स्वाभाव बढ़ता जाएगा संभल के रहना अपने पती की नोकरी को भी सीड़ी बनाया है उसने और आगे बढ़ने के लिए आकी भी सीड़ी ना हो मेरे पास गवाने जैसा क्या है मैडम फिर भी ठैंक यू आपने मुझे बताया इसलिए मैं खायल रखूंगा देखे जो मैने सपनी सत रंगी ही मगर थी ये मन ही ना क्यूं समझे वो अंत रंगी ही थे ये मन ही ना क्यूं समझे वो अंत रंगी ही थे पागल ही था ये मन तो नमाने ये किसी का पागल ही था ये मन तो नमाने ये किसी का खुद में तिखो गए वो सत रंगी ही ना क्यूंगी क्यूंगी ही थे थे